Welcome back to our channel. आज हम पढ़ेंगे क्लास फोर्थ EVS का चैप्टर A River's Tale का पार्ट सेकंड। इसका पार्ट वन मैं ऑलरेडी करा चुकी हूँ, अगर आपने नहीं देखा है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से जाके चेकआउट कर सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साइड में बने बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए अब हम चैप्टर स्टार्ट करते हैं। हमने 108 पेज नंबर तक कर लिया था, अब हम 109 से स्टार्ट करेंगे। तो उसका पहला क्वेश्चन है, Will there be the same amount of water in the ponds or rivers during the rainy season and in summer? तो इसमें ये पूछा गया है रेनी सीजन यानी बरसात के दिन या गर्मियों के दिन क्या उतना ही पानी रहता है या पानी में कोई अंतर आता है? तो आप इसका आंसर लिख सकते हैं, no, there will not be the same amount of the water in the ponds और rivers during the rainy season and in summer. Water level will be more in the rainy season and will be lesser in summer. तो देखिए ऐसा नहीं होता कि एक सेम अमाउंट का पानी रहता हो। जब रेनी सीजन आता है यानी जब बरसात के दिन आते हैं तो पानी का लेवल बढ़ जाता है, ठीक है। वहीं गर्मियों के दिन पानी का लेवल कम हो जाता है, घट जाता है पानी का लेवल, ठीक है। तो अगर आपको ये शॉर्ट में लिखना है तो आप सिंपली आंसर लिख सकते हैं, नो लिखिए, देन उसके बाद यहाँ से आंसर आप शुरू कर सकते हैं, water level will be more in the rainy season and will be lesser in summer, ठीक है। आप चाहें तो देख सकते हैं मैंने नो के बाद इसमें सारा कुछ क्वेश्चन से ही लिखा है। देखिए there be the same amount of water, यही चीज़ लिखी है। अगर आपको लॉन्ग लिखना है तो आप सिंपली क्वेश्चन से देख के लिख सकते हैं, आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है। बेटर कि आप समझें उस चीज़ को तो आपको याद करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, आप समझ लेंगे, ऑटोमेटिक लिख भी सकते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, is there a pond, river और लेक नियर योर टाउन और सिटी? ये आपको आपके अकॉर्डिंग आंसर देना है, मैं अब बस एग्जाम्पल के तौर पे आपको आंसर बता रही हूँ। इसमें ये पूछा गया है क्या आपके, आप जहाँ भी रहते हैं टाउन में, सिटी में, वहाँ आपके आसपास कोई तालाब, झील या नदी है, तो आपको वो बताना है। जैसे मैंने यहाँ लिखा yes there is a river near my city, क्योंकि मेरी सिटी के पास रिवर पास में है, नदी पास में है, तो मैंने वो लिखा है, ठीक है। ओके, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, are there any changes in the water during summers, the rainy season and in winters? क्या पानी में कोई भी चेंजेस आते हैं, कोई भी बदलाव आता है पानी में बरसात के दिन, गर्मियों के दिन और सर्दियों के दिन? तो आपको इसका आंसर लिखना है, तो आप लिखेंगे yes in summer the level of water is less. देखिए गर्मी के दिन जैसे हमने पहले पढ़ा, गर्मियों के दिन पानी का जो लेवल होता है वो कम हो जाता है। In rainy season water level is more, और बरसात के दिन पानी का लेवल बढ़ जाता है। And in winters the water level is medium, और सर्दियों के दिन क्या होता है, पानी का लेवल मीडियम में होता है, ना ज़्यादा ना कम, ठीक है। तो आप ये आंसर लिख सकते हैं। ओके, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, what are the different kind of water animals found there? जो आपके घर के पास या आपके सिटी के पास, टाउन के पास जो भी नदी तालाब हैं, वहाँ पे कौन-कौन से जानवर पाए जाते हैं उस पानी में, वो आपको लिखना है। जैसे मैंने यहाँ एग्जाम्पल के तौर पे लिखा है the different kinds of water animals like fishes, snake, tortoise etcetera. आपके यहाँ जो भी पाए जाते हैं आप वो लिख सकते हैं। ओके ओके, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, What kind of trees and plants grow around it जो भी नदी तालाब है उसके आसपास कौन कौन से पेड़ पौधे उगते हैं, ग्रो होते हैं, वो आपको बताना है। तो जैसे मैंने यहाँ लिखा है thick trees, grasses, bushy plants grow around it. तो मोटे पेड़ भी आज दिख जाएंगे आपको, घास दिख जाएंगी छोटी छोटी सी, और जो भी झाड़ियाँ होती हैं वो आपको नदी तालाबों के पास दिख जाएंगी, ठीक है, वो ग्रो होती हैं। ओके, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है what are the kinds of birds that come there. वहाँ कौन कौन से पक्षी आते हैं उस पेड़ों के पास, वो आपको बताना है। जैसे मैंने यहाँ लिखा है cuckoo, swan, crow, eagle etcetera are the kinds of birds that come there. आपके यहाँ कोई अलग पक्षी आता हो तो आप वो भी लिख सकते हैं, ठीक है। ओके, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा have you ever seen or read about floods where. क्या आपने बाढ़ के बारे में कहीं देखा है या कहीं सुना है या कहीं पढ़ा है? अगर पढ़ा है तो कहाँ पढ़ा है वो आपको बताना है। जैसे मैंने यहाँ लिखा है yes I have read about floods which occurred in Assam. अभी हाल ही में आसाम में बाढ़ आई हुई थी तो मैंने उस बारे में पढ़ा है। आपने किस बारे में, कौन सी जगह के बारे में पढ़ा है, आप वो लिख सकते हैं। ओके ओके उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है what happens when there is a flood. जब बाढ़ आती है तो क्या होता है? तो आप लिख सकते हैं railway tracks, roads, houses etcetera are inundated when there is a flood. जब बाढ़ आती है तो रेलवे ट्रैक्स हुए, हमारी सड़कें हुई, घर हुए, सभी में पानी भर जाता है, ठीक है। तो आप ये आंसर लिख सकते हैं। ओके, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है have you seen dirty water in a river or pond or where. क्या आपने कभी गंदा पानी देखा है नदियों में, तालाबों में, या कहाँ देखा है, वो आपको बताना है। जैसे मैंने ये लिखा है yes I have seen dirty water in a river in my native, यानी मेरे घर के पास जो नदी है मैंने वो नदी बहुत गंदी देखी है। आपके यहाँ जो भी देखा है या आपने कहाँ देखा है वो बता सकते हैं। ओके, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है how would you know if the water is dirty. If the water looks clean can you be sure that it is all right to drink that water, discuss. आपको कैसे पता चलेगा कि पानी जो है वो गंदा है? अगर पानी एकदम साफ दिख रहा है तो क्या आप एकदम श्योर हैं कि ये पानी पीने लायक है? इस बारे में आपको बताना है। तो इसका आंसर आप लिखेंगे the dirty water looks muddy and gives bad smell. तो जो भी पानी गंदा होगा ना वो गंदा सा मडी पानी दिखेगा, जैसे मिट्टी का जो रंग होता है ना उस टाइप से पानी दिखेगा और उसमें से बहुत गंदी सी स्मेल आएगी, बदबू आएगी। If the water looks clean it may not be safe to drink that. अगर भले ही हमें पानी एकदम साफ दिख रहा है लेकिन ज़रूरी नहीं है वो हमारे पीने लायक ही हो, ये सेफ नहीं है। A clean looking water may contain germs, भले ही पानी साफ दिख रहा हो लेकिन उसमें जर्म्स हो सकते हैं, तो हम ये एकदम श्योर नहीं हो सकते कि वो पानी पीने लायक ही है, ठीक है। तो आप ये आंसर देख सकते हैं। उसके बाद आगे देखते हैं how does water become dirty, यानी पानी जो है वो गंदा कैसे होता है। You saw in the pictures that as a river flowed through or near many villages, towns and cities the water change. आपने जैसे पिक्चर में देखा या हमने जो स्टोरी पढ़ी थी इस चैप्टर में, वो हमने देखी कि जब नदी जाती है तो बहुत सारे गांव से होके, टाउन से होके, शहर से होके, कस्बे से होके निकलती है, जहां हमारा पानी चेंज हो जाता है। The people use the river water for many different things such as washing clothes, Bathing animals, cleaning utensils. Many of these activities made the water dirty. तो जैसे आपने देखा जब नदी किसी गांव से होके, किसी कस्बे से होके या किसी शहर से होके निकलती है तो वहाँ पानी का रंग बदल जाता है। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि लोग जो हैं उसको बहुत तरीके से यूज़ करते हैं, जैसे कि अपने कपड़े धोते हैं, अपने जो जानवर होते हैं उनको नहलाते हैं या अपने बर्तन जो है उनको भी साफ़ करते हैं। Many of these activities made the water dirty और यही सारी एक्टिविटीज़ जो हैं वो पानी को गंदा कर देती हैं। The water in the river kept changing as it flowed through various places. इसीलिए पानी का जो रंग है वो बदलता रहता है जैसे जैसे वो अलग-अलग जगहों पे जाता है। ठीक है, उसके बाद है water in ponds, lakes can also become dirty due to similar reasons. ऐसे ही जो नदी में तालाबों के पानी होता है, झील का पानी होता है, वो भी यही सिमिलर रीजंस होते हैं जिस वजह से वो गंदा हो जाता है, यानी लोग उसका यूज़ करते हैं इस तरीके से जिस तरीके से उसका पानी गंदा हो जाता है। ओके, उसके बाद एक एक्टिविटी आपको दी गई है, वो हम देख लेते हैं। For this activity you will need to bring certain things from your home. You will find most of these in kitchen. तो इस एक्टिविटी के लिए आपको कुछ चीज़ें चाहिए होंगी जो आपको अपने ही किचन में मिल जाएंगी, जैसे कि फाइव और सिक्स ग्लासेस और बॉटल्स, या तो आप पाँच और पाँच छः बॉटल ले लो या फिर पाँच छः ग्लास ले लो। सॉल्ट, शुगर, कुकिंग सोडा, हल्दी, फ्लोर एंड dal about half a teaspoon each. अब आपको आधा आधा चम्मच नमक लेना है, चीनी लेना है, कुकिंग सोडा यानी जो खाने का सोडा होता है वो लेना है। अगर आपको नहीं पता तो आप अपनी मम्मी से पूछ सकते हैं। हल्दी लेना है और आटा लेना है और दाल लेना है, सब कुछ आधा आधा चम्मच लेना है। देन उसके बाद लेमन जूस, सोप वाटर, शरबत, ऑयल वन स्पूनफुल ईच। अब ये सारी चीज़ें जैसे कि नींबू का रस, साबुन का पानी, शरबत और ऑयल, ये सारा एक एक चम्मच लेना है। ठीक है, तो ये एक्टिविटी आपको खुद करना है। अब आपको करना क्या है, देखिए, fill about half of each bottle और ग्लास विथ वाटर। अब आपको अगर आपने ग्लास लिए हैं तो उसको आधा भर लीजिए पानी से, और अगर आपने बॉटल ली है तो उसको भी आधा भर लीजिए पानी से। Make sure that all have the same amount of water. तो हमने जैसे पाँच छः ग्लास लिए हैं तो सभी में सेम अमाउंट का पानी होना चाहिए, यानी सभी में आधा आधा ग्लास ही पानी होना चाहिए। और अगर आप बॉटल यूज़ कर रहे हैं तो बॉटल में भी आधी आधी बॉटल पानी होना चाहिए। Now one by one put each of things in the water. For example haldi in the first glass. अब आपको क्या करना है, एक एक करके सारी चीज़ें जो हम लेके आए थे किचन से वो डालनी है। जैसे कि हल्दी, आपको पहले ग्लास में हल्दी डालनी है, oil in the second glass, फिर जो सेकंड ग्लास है हमारा दूसरा ग्लास है उसमें हमें ऑयल डालना है, तीसरे ग्लास में हमें सोडा डालना है जो भी खाने वाला सोडा था। Until you have one thing in each glass. जितनी भी हमें चीज़ें थी ना हर एक ग्लास में वो एक एक चीज़ हमें डालनी है। ठीक है, mix each thing in the water. और अब हमें क्या करना है, सारी चीज़ों को मिक्स कर देना है पानी में। एंड सी व्हाट हैपन्स. फिर आप देखिए कि क्या होता है। Write your observations in the table. जो भी होगा, ये एक्टिविटी आप जो भी करेंगे, जो भी होगा उसके अकॉर्डिंग आपको नीचे एक टेबल दी गई है, उसमें आपको फिल करना है। देखिए, ये जो टेबल है इसमें आपको फिल करना है कि जो आपने एक्टिविटी की है उसमें क्या हुआ, क्या ऑब्जर्व किया आपने। जैसे कि यहाँ चीज़ों का नाम लिखा गया है, ठीक है। इसके बाद इसमें लिखा है डिज़ोल्व इन वाटर, यानी पानी में जो चीज़ घुल गई है, मिक्स हो गई है, वो यहाँ है। फिर did not dissolve in water मानी यानी जो पानी में नहीं घुला है। कलर ऑफ वाटर चेंजेस, किस पानी का कलर चेंज हुआ है तो यहाँ टिक लगा देना है। Colour of water does not change, और किसका कलर चेंज नहीं हुआ है उसका यहाँ टिक लगा देना है। तो सबसे पहले शुगर, तो जब शुगर आप पानी में मिक्स करते हैं, आप खुद देखिएगा जब ये एक्टिविटी करेंगे तो आप अच्छे से कीजिएगा तो आपको ये टेबल भरने में भी बहुत ईजी हो जाएगा। तो सबसे पहला है शुगर, तो जब आप पानी में इसको मिक्स करेंगे तो आपको ये देखना है क्या ये मिक्स हो जाएगी, तो बिल्कुल हो जाएगी, तो आप यहाँ टिक लगाएंगे। Did not dissolve in water, इसमें नहीं। कलर ऑफ वाटर चेंजेस, इसमें भी नहीं। Colour of water does not change. जब आप शुगर को, अ, पानी में मिक्स करते हैं तो मिक्स तो हो जाती है, उसका कलर भी चेंज नहीं होता, तो आप ऐसे टिक लगा देंगे। ऐसे ही सॉल्ट है तो सॉल्ट भी डिज़ोल्व हो जाता है, यानी मिक्स हो जाता है पानी में और उसका कलर भी चेंज नहीं होता। Okay, lemon juice, lemon juice भी मिक्स हो जाता है, थोड़ा सा उसका कलर चेंज होता है, तो आप ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। ओके, उसके बाद है हल्दी, और उसके बाद हल्दी से कलर भी चेंज हो जाता है, घुल तो जाती है लेकिन उसका कलर भी चेंज हो जाता है। सोप वाटर, तो सोप वाटर भी घुल जाता है और इसका कलर भी चेंज हो जाता है। फ्लोर, आटा, ये आटा डिज़ोल्व नहीं होता तो यहाँ लिखेंगे और इसका कलर भी चेंज हो जाता है, तो इधर टिक लगाएंगे। ऐसे ही दाल है, दाल भी डिज़ोल्व नहीं होती यानी नहीं घुलती है और उसका पानी भी चेंज, कलर भी चेंज हो जाता है पानी का। ओके, शरबत, शरबत घुल जाता है, कई बार शरबत के साथ क्या होता है कलर चेंज हो जाता है, कई बार नहीं भी होता, तो आप दोनों में टिक लगा सकते हैं। ओके, कुकिंग सोडा, जब आप कुकिंग सोडा को उसमें मिक्स करेंगे तो आप देखेंगे कि वो नहीं घुलता है, ठीक है, और पानी का कलर चेंज नहीं होता। ऑयल, ऑयल आप देखेंगे वो डिज़ोल्व नहीं होता और पानी का कलर भी चेंज हो जाता है, वो फ्लोट करता है। आप ऑयल अगर पानी में डालेंगे ना तो ऊपर तैरता हुआ दिखेगा, वो डिज़ोल्व नहीं होता, घुलता नहीं है। तो आप ये टेबल आप अपने अकॉर्डिंग कीजिएगा, बहुत अच्छा रहेगा, आपको अच्छे से समझ भी आएगा। ये तो बस मैंने एग्जाम्पल के तौर पे आपको बता दिया। ओके, उसके बाद नेक्स्ट है हमारा, इसके बेसिस पे आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछे हैं, ये देखिए ये सारे जो क्वेश्चंस पूछे हैं वो हम देख लेते हैं। ओके, चलिए देखिए आपसे फर्स्ट क्वेश्चन पूछा है, do all things dissolve in water, क्या सारी चीज़ें पानी में घुल जाती हैं? तो इसका आंसर होगा no, all things do not dissolve in water, ठीक है, क्योंकि सारी चीज़ें पानी में नहीं घुलती हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है, does the colour of water always change, क्या पानी का कलर हमेशा चेंज होता है? तो इसका आंसर भी नो होगा सिंपली, क्योंकि हमेशा चेंज नहीं होता, कुछ कुछ चीज़ें हैं जो कि पानी में एकदम ऐसे घुल जाती हैं कि उसका कलर चेंज नहीं होता है। ओके, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, did oil dissolve in water, how can you say whether it has dissolve और नॉट। क्या जो ऑयल है वो डिज़ोल्व हो जाता है पानी में, यानी पानी में घुल जाता है या नहीं, और आप ऐसे कै-, कैसे कह सकते हैं कि ये घुला है या नहीं घुला है, ये आपको बताना है। तो इसका आंसर आप लिखेंगे, no oil did not dissolve in water, the things which do not dissolve in water either settle down और come up, for example oil floats on water. तो देखिए हम कैसे कह सकते हैं, पहली बात तो ऑयल डिजॉल्व नहीं होता यानी घुलता नहीं है पानी में। फिर हम ऐसी चीज़ कैसे कह सकते हैं, क्योंकि ऐसी चीज़ जो पानी में नहीं घुलती है या तो वो पानी के बिल्कुल अंदर चली जाती है यानी नीचे चली जाती है, सेटल डाउन हो जाती है, या फिर वो ऊपर तैरने लगती है यानी ऊपर आ जाती है। ठीक है, जैसे कि जो ऑयल होता है वो फ्लोट करता है यानी तैरता है पानी में। आप एक्टिविटी करेंगे तो आपको समझ आ जाएगा। ओके, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, colour of the water may not change even after some things are dissolve in it. तो पानी का जो कलर होता है वो चेंज नहीं होता, जबकि कुछ चीज़ें उसमें डाल के उसमें वो डिजॉल्व हो जाता है, फिर भी उसका पानी का कलर जो है वो वैसा ही रहता है, चेंज नहीं होता। Would you say that these are absent in water? तो क्या आप हम ये कह सकते हैं कि जो चीज़ हमने उसमें घोली है मतलब डिज़ोल्व की है वो चीज़ उसमें है ही नहीं, यानी पानी में है ही नहीं? तो बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं होता। तो इसका आंसर लिखेंगे हम, things which are dissolve in water are always present in water. जो भी चीज़ पानी में घुल जाती है वो हमेशा उस पानी के अंदर ही रहती है, यानी प्रेजेंट रहती है उसके अंदर। ठीक है, तो इसका आंसर ये होगा। ओके, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, imagine how it would be if things like sugar, salt, lemon juice, sharbat etcetera could not dissolve in water. Imagine करो कि अगर ये चीज़ें जैसे कि चीनी हुई, नमक हुआ, नींबू का रस हुआ, शरबत हुआ, ये सारी चीज़ें पानी में डिज़ोल्व नहीं होती तो क्या होता? तो आंसर आप लिख सकते हैं, if things like sugar, salt, lemon juice, sharbat etcetera could not dissolve in water, cooking food and preparing things like cold drink, coffee, tea etcetera will not be possible. देखिए ऐसी चीज़ें जैसे कि चीनी, नमक, आ, नींबू पानी, वो नींबू का रस, शरबत, ये सारी चीज़ें अगर घुलती नहीं पानी में तो जो भी हम खाना बनाते हैं, ठीक है, और ज-, जैसे हम कुछ चीज़ें बनाते हैं, कोल्ड ड्रिंक्स हुई जितनी भी, कॉफ़ी हुई, टी हुई, ये पॉसिबल ही नहीं होता अगर ये सारी चीज़ें पानी में नहीं घुलती तो। ओके, उसके बाद आपसे ये पूछा है, इसके बाद पूछा नहीं है, बोला गया है, there are many things that dissolve easily in water, some of these can be harmful of our body, hence it is important that we clean water before drinking it. One of the best ways to do is to boil the water. If for some reason this cannot be done, can you think of some other ways to clean water? देखिए पानी में बहुत सारी चीज़ें ईजिली डिज़ोल्व हो जाती हैं, घुल जाती हैं, लेकिन बहुत सारी चीज़ें बहुत हार्मफुल होती हैं हमारी बॉडी के लिए। इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट है जब भी हम पानी पीते हैं उसको क्लीन करके पिएं, ठीक है। और सबसे बेस्ट वे क्या है, जैसे सभी लोग जानते हैं कि अगर पानी में हमें ऐसी शंका है कि भाई पानी गंदा है या इसमें कुछ जर्म्स हैं तो हम उसको बॉयल करते हैं, यानी हम उसको उबालते हैं, बॉयल करते हैं, ठीक है।
तो बॉयल करने के अलावा भी कोई ऐसा तरीका है जिससे पानी क्लीन हो सकता है, वो आपको बताना है। ओके, आगे क्वेश्चन है, how is drinking water cleaned in your house. आपके घर में कैसे पानी साफ़ करके पिया जाता है? जैसे मैंने, मेरे यहाँ वाटर फिल्टर लगा है तो मैंने वो लिखा है, आपके यहाँ कुछ और तरीका अपनाया जाता है तो आप वो भी लिख सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ लिखा है the drinking water in our house is cleaned using water filter, यानी हम अपना घर का पानी कैसे साफ़ करते हैं, वाटर फिल्टर से। ओके, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, imagine how it would be if things like stones, chalk, plastic and garbage would dissolve in water. Imagine करो जैसे कि स्टोन हुआ, पत्थर हुआ, चौक हुई, प्लास्टिक हुई और जो भी कूड़ा कचरा होता है वो ईजिली पानी में घुल जाता, तो क्या होता? तो इसका आंसर आप लिख सकते हैं, if things like stones, chalk, plastic and garbage would dissolve in water makes water dirty, तो वो पानी को गंदा करती, जो कि अभी भी करती है वैसे, बस वही है कि वो चीज़ें घुलती नहीं हैं। ओके ओके, ये क्वेश्चन पहले ही का था, अभी आया है। ओके, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, find out the many different ways of cleaning water at home. कुछ अलग-अलग तरीके बताना है जिससे कि हम घर पे ही पानी को क्लीन कर सकते हैं। तो इसका आंसर आप लिखेंगे, by adding alum to the clean water cleaning can be done. तो एलम क्या होता है, जो फिटकरी होती है, अगर आपने नहीं देखी है तो आप अपनी मदद से पूछिएगा, वो ज़रूर बताएंगी। तो फिटकरी होता है, उससे हम पानी को साफ़ करते हैं। The method of evaporation can be followed in cleaning dirty water. और एक और हमारा बेस्ट तरीका है कि हम पानी को उबाल के पानी पीते हैं, वो भी हम घर में बहुत अच्छे से साफ़ कर देते हैं पानी, कोई भी जर्म्स नहीं रहता। अगर आप कभी बीमार भी होते हैं तो डॉक्टर भी आपको यही एडवाइस देते हैं कि पानी उबाल के पिए, क्योंकि पानी अगर गंदा होता है तो बहुत सारी बीमारियां हमको लग जाती हैं। चलिए अब इसके आगे देखते हैं। ओके, उसके बाद है हमारा draw pictures showing any two ways of cleaning the water. अब आपको यहाँ पिक्चर बनानी है और बतानी, दो कोई तरीके बताने हैं जिससे कि हम पानी को क्लीन कर सकते हैं, उसका यहाँ पिक्चर दो बनानी है, तो आपको ये खुद करना है। ये चैप्टर हमारे यहीं ख़त्म होता है। I hope आपको अच्छे से समझ आया हो। अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कीजिए। Thank you for watching.